सभी किसान मित्रों को नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel infotech farming leader में। किसान मित्रों, दिनांक है आज 29 मार्च 2022, वार है मंगलवार, समय हुआ है साढ़े आठ। बात कर लेते हैं मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी मंडी इंदौर की चौइत्रा मंडी की। इंदौर की चौइत्रा मंडी में तीनों जिनसों की कितनी आवक देखने को मिली है, वहीं कल का क्या भाव निकल कर आया था, इन दोनों विषयों में चर्चा होगी। साथ ही साथ इंपोर्ट एक्सपोर्ट की जानकारी आपको थोड़ी सी दी जाएगी। साथ ही इस वीडियो में आपको एक जानकारी मैं मांगना चाहता हूं आपसे कि अगर आपके प्याज में अगर थ्रिप्स है और प्याज में खराबी आ रही है तो आप हमें कमेंट कीजिए। जिस भाई का कमेंट आएगा उसके लिए हम स्पेशली एक वीडियो बनाएंगे, लेकिन कम से कम सौ कमेंट चाहिए उसके लिए, तब जाके एक वीडियो स्पेशली बनाएंगे, क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत समय लगेगा उसमें, और उसका जो समय है वो उसके लिए मुझे सौ कमेंट तो चाहिए। सौ व्यक्ति अगर मुझे कहेंगे कि हमारा प्याज खराब हो रहा है तब जाके मैं वीडियो बनाऊंगा। हाँ, अगर दो चार कमेंट आते हैं तो फिर उनको वहीं जवाब दे दूंगा मैं। आ, सिंपल स्प्रे जो होता है वो मैं बता दूंगा, उसके साथ में आप उसको स्प्रे कीजिएगा तो सही हो जाएगा प्याज आपका। तो किसान मित्रों, मेरा निवेदन है आपसे वीडियो शुरू करने से पहले कि अगर आप चैनल में पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जो लाल कलर की घंटी का बटन है उसे दबाइए और उसे ऑल पे सेलेक्ट कर लीजिए, ताकि जो हमारे आने वाले वीडियो उनके नोटिफिकेशन आप तक समय से पहुंच सके। इस वीडियो के माध्यम से आपको इंदौर की चौइत्रा मंडी की ए टू जेड संपूर्ण सटीक विश्वसनीय जानकारी आवक की और कल के भाव की बताई जा रही है। सभी किसान मित्रों से निवेदन है, अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगे तो हमारे और भी आ, किसान भाइयों तक इस जानकारी को शेयर जरूर कीजिएगा व्हाट्सएप और फेसबुक के माध्यम से। शुरू करते हैं वीडियो को, देख लेते हैं सबसे पहले कल के भाव। कल प्याज में सौ रुपये की मंदी रही, ग्यारह सौ रुपये लास्ट ऊपर में हाईएस्ट भाव रहा प्याज का। आ, आलू में स्थिरता रही कल। आलू का जो best high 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 highest भाव है वो तेरह चौदह रुपये रहा। वहीं अगर हम बात करें लहसुन की तो लहसुन में एक हज़ार रुपये की नरमी रही देसी लहसुन में। देसी लहसुन दो रुपये प्रति किलो से लगाकर तीस रुपये प्रति किलो, यानी दो सौ रुपये प्रति कुंटल से लगाकर तीन हज़ार रुपये प्रति कुंटल बिकी। जी टू जो लहसुन है हमारी वो तीन हज़ार रुपये से लगा के पैंतालीस सौ रुपये बिकी। ऊटी लहसुन है वो पाँच हज़ार इक्यावन रुपये हाईएस्ट रेट रहा ऊटी का, चार हज़ार से लगा के पाँच हज़ार इक्यावन रुपये। वहीं अगर बात कर लेते हैं हम इंपोर्ट एक्सपोर्ट की जानकारी की, तो इंपोर्ट एक्सपोर्ट की जानकारी आ, का मेरा तात्पर्य यह है कि हमारा जो प्याज है इसके लिए बहुत अच्छी खुशखबरी निकल कर आई है कि प्याज का जो है एक्सपोर्ट होगा और करीब करीब 15 अप्रैल के बाद में एक्सपोर्ट चालू होने की संभावना मुझे लग रही है। अगर ऐसा होता है तो हमारे जो नेफेड प्याज वाले भाई हैं, मेरे किसान भाई जितने भी भाई हैं, उन भाइयों का बहुत फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि अगर एक्सपोर्ट होता है प्याज तो हंड्रेड एंड वन परसेंट प्याज का जो भाव अभी चल रहा है उससे डबल हो जाएगा। उससे डबल आपका पंद्रह अप्रैल के बाद में ही हो सकता है। जैसे ही एक्सपोर्ट होता है, कंटेनर कंटेनरों में माल जाता है, जहाज में लोड होता है और जहाज जैसे ही रवाना होता है और करीब करीब दो एक से दो जहाज रवाना होंगे, उसी के बाद आपको तीन से चार रुपए की तेजी हमें देखने को मिलेगी प्याज में, हंड्रेड एंड वन परसेंट। लेकिन प्याज एक्सपोर्ट होना चाहिए।
आ रही है खबर कि प्याज एक्सपोर्ट होगा पंद्रह अप्रैल के बाद, लेकिन होना चाहिए, अगर होता है तभी रेट हाई होगा प्याज का। आ, हम एक जानकारी आ, ये हो गई। दूसरी जानकारी ये कि आपके प्याज में अगर कोई सी भी बीमारी है तो आप हमें कमेंट जरूर कीजिएगा, उसका हम वीडियो बनाएंगे स्पेशली आपके लिए। चलते हैं आज देख लेते हैं आज की आवक तीनों जिनसों की। आ, अब हमारे जो आलू हैं उनकी आवक रही आज इक्कीस से बाईस हज़ार कट्टे, ज़्यादा आवक नहीं देखने को मिली है आलू की। लहसुन की अगर बात करें तो चालीस से पैंतालीस हज़ार कट्टे, वहीं प्याज की अगर बात करें तो पचास हज़ार कट्टे के समथिंग में आवक देखने को मिली है। इंदौर की चौइत्रा मंडी का जो फाइनल भाव है और फाइनल वीडियो आएगा शाम को साढ़े छः बजे, शाजापुर मंडी का वीडियो आएगा साढ़े ग्यारह बजे। दोनों वीडियो देखना ना भूलें। अगर मैं साढ़े ग्यारह बजे अगर वीडियो किसी कारण से नहीं डाल पाता हूँ तो फिर आपको शाजापुर मंडी दो और इंदौर मंडी दोनों का जो वीडियो है वो कंबाइन में साढ़े छः बजे शाम को देखने को मिलेगा। आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और कमेंट जरूर कर दीजिएगा। सभी किसान मित्रों का धन्यवाद। जय जवान, जय किसान, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।